Chief justice of India यानी कि भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई Chandrachud जल्द रिटायर होने वाले हैं। वो अगले महीने यानी दस नवंबर को भारत के मुख्य न्यायाधीश पद से रिटायर हो जाएंगे। ऐसे में सवाल ये उठता है कि अगर Chandrachud रिटायर हो रहे हैं तो अब देश का सी जे आई कौन बनेगा, कौन बैठेगा सी जे आई की कुर्सी पे, और सबसे बड़ी बात, कैसे चुना जाता है chief justice of india को। नमस्कार, आप देख रहे हैं the news fifteen, मैं हूं शुभांगी और आज इन्हीं सवालों पर हम चर्चा करेंगे। पर उससे पहले आपको बता दूं कि भारत के मुख्य न्यायाधीश sanjeev khanna बनने जा रहे हैं। डी वाई Chandrachud के रिटायर होने के बाद इस पद पर sanjeev khanna आसीन होंगे। ऐसे में बात आती है कि sanjeev khanna कौन हैं। अपना कार्यकाल खत्म होने के पहले ही Chandrachud ने sanjeev khanna की सिफारिश कर दी है। वो supreme court में दूसरे सबसे वरिष्ठ जस्टिस है, पर चौसठ साल के sanjeev khanna का कार्यकाल सिर्फ छह महीने का ही होगा। आपको बता दें कि ऐसा इसलिए क्योंकि सी जे आई की रिटायरमेंट एज पैंसठ साल की ही होती है। ऐसे में छह महीने बाद sanjeev khanna भी रिटायर हो जाएंगे। अगर sanjeev khanna की बात करें तो उनका जन्म चौदह मई उन्नीस सौ साठ को हुआ था और उन्होंने साल उन्नीस सौ अड़तीस में दिल्ली बार काउंसिल में अधिवक्ता के रूप में रजिस्ट्रेशन कराया था। उन्होंने अपने वकालत जीवन की शुरुआत तीस हजारी परिसर स्थित जिला अदालतों में प्रैक्टिस करके की, जिसके बाद वो दिल्ली हाई कोर्ट और न्यायाधिकरणों में चले गए। इसके अलावा उन्होंने आयकर विभाग के वरिष्ठ स्थायी वकील के रूप में लंबे समय तक कार्य किया और दो हज़ार चार में उन्हें राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के लिए स्थायी वकील नियुक्त किया गया। वो दिल्ली हाई कोर्ट में एडिशनल पब्लिक प्रोसिक्यूटर और एमिकस क्यूरी के रूप में कई आपराधिक मामलों में पेश होकर बहस कर चुके हैं। साल दो हज़ार पाँच में वो दिल्ली हाई कोर्ट के एडिशनल जज के रूप में पदोन्नत हुए थे और साल दो हज़ार छह में स्थायी न्यायाधीश बन गए। दिल्ली हाई कोर्ट के जज के रूप में उन्होंने दिल्ली एकेडमी, दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र और जिला कोर्ट के अध्यक्ष प्रभारी का पद भी संभाला। justice sanjeev khanna को अठारह जनवरी दो हज़ार उन्नीस में supreme court का जस्टिस बनाया गया। जस्टिस खन्ना उन जजों में से है जिन्हें किसी भी हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनने से पहले ही supreme court में पदोन्नत कर दिया गया था। उन्होंने सत्रह जून दो हज़ार तेईस से पच्चीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक Supreme Court Legal Service Committee के अध्यक्ष का पद संभाला और वर्तमान में राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण के कार्यकारी अध्यक्ष और राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी भोपाल के गवर्निंग काउंसिल के सदस्य हैं। अब वो जल्द भारत के मुख्य न्यायाधीश बनेंगे। अब आपको बताते हैं कि कैसे भारत का मुख्य न्यायाधीश चुना जाता है। तो उसके लिए अपने रिटायरमेंट से पहले Chandrachud ने sanjeev khanna के नाम की सिफारिश की थी, क्योंकि यही परंपरा होती है। मौजूदा सी जे आई अपने उत्तराधिकारी के नाम की सिफारिश सरकार के सामने करता है और वो तब ऐसा करते हैं जब उनसे कानून मंत्रालय ऐसा करने का आग्रह करता है।
परंपरा के अनुसार कानून मंत्रालय सीजीआई के रिटायरमेंट से लगभग एक महीना पहले उन्हें पत्र लिखता है, जिसमें उनसे उनके उत्तराधिकारी का नाम मांगा जाता है। और बारह अक्टूबर को केंद्र सरकार ने सीजीआई Chandrachud को एक पत्र भेजा था, जिनमें उनसे अपने उत्तराधिकारी का नाम देने का अनुरोध किया गया था। और फिर dy chandrachud ने supreme court में दूसरे सबसे वरिष्ठ justice sanjeev khanna को सीजीआई बनाने की सिफारिश केंद्र को भेजी। पर मई दो हज़ार पच्चीस को sanjeev khanna भी रिटायर हो जाएंगे, तो ऐसे में जस्टिस भूषण रामकृष्ण गवई का नाम सामने आ रहा है, जो कि sanjeev khanna के बाद सीजीआई बन सकते हैं। देश और दुनिया की बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहे the news fifteen. नमस्कार।